हेलो जी हेलो गुड बॉनिंग नमस्कार राम राम आज है 23 अप्रेल 2024 और अभी हमें लेह में आज का हमारा प्लान है यहां से स्टार्ट करेंगे सिद्ध जाएंगे खारदूला और उसके बाद पहुंच जाएंगे नुब्रा वैली नुब्रा वैली में हुंदर में हम आज नाइट इस्टे करेंगे तो अभी बजे हैं साड़े नो जादे को लेट बगरा हुआ नहीं है पांच्छे घंटे के आज की हमारी जर्निय शाम को चार बजे तक बड़े आराम से हम पहुंच जाएंगे अभी करते हैं ब्रेकफास्ट आख कि यह क्या हो गया अफुर ह소ас और जाएगा गर्मघ्रम बना रहे हैं लारे है ये है ऐलू की सब्जी एब यह हैं पूरी आलो पूरी क्या बात क्या बात क्या बात पूरने जी सार गूण निंर्बडी आई बहुत गूइ और आज जो है ना लंच का कोई ऐसा पका मतलब बैतर लंच का कोई भरुस्सा नहीं है तो यह breakfast भर भर के करना और एक चीज हो रहा है मैं आपको यहीं पर दे दूँ यह लो सर ओर एस इसे ना अभी उसमें डाल रहा अपनी बोतल में और यह शाम तक खतम कर देना यह लो सर ठ खीक है जी शाम तक खतम कर देना धूपने के लिए बोड़ी आपकी डिहाइट्रेट हो जाएगी उससे बचने के लिए ओर आरेस जरूरी है गुड मॉर्निंग नासिर भाई क्या हल है आज कहां चलना है आज नुब्रा वेली जाएगा सर अबने तो क्रीम वीरीम बहुत ल यह कितना वज़न होता ही इसमें यह सअधे 3-4 लीटर का होता है सबसे मास्क इसका मास्क यां मस्क है दिखाना यह तुल दूसरा किया दुला सो पॉसरा कि ये टवाना इसका मास्क मास्क ए माशिव कर जो लगा हुए है यह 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 मास्क हो गया और यह इसका यह इसका हो वो हो गया कंट्रोलर इसको इसमें करते हैं इस तरह करके यह पीन है इसमें अंदर डालके इसको बादना इस तरह है पूरा टाइट करना है पूरा टाइट करना फिर इसको ओपन करना है इससे प्रेशर पता चलेगा प्रेशर जो पूरा फूल में है अब इसके बाद इसको जिरू पहना सर इसको वन इन हाफ फिर वन तो यह उक्सिजन सप्लाई यहां से पर निकलने लगी है यहां से यहां से चलो टू थ्री फोर बहुत ज्यादा है सर हां ठीक है ठीक है चलो बंद कर दो ट्रैवल किंग इंडिया का जो भी टूर यहां पर लदाग में जाएगा सभी में गाड़ी में ऑक्सिजन सिलिंडर हो गई होगा और उसके लिए आप से कोई अब यहां गाड़ी में गाड़ी में ओक्सिजन सिलिंडर रहे गाए गहा ठीक है चले सर चलो जी चलो बगवान जैस्री राम जैसिविसंकर चल पड़े जी लेहे से नुप्रा वैली के लिए लेहे से जी 15-20 किलो मेंटर आगे और यहाँ पे उपर वियार वाले रोड चोड़ी कर रहे हैं यह रोड ऐसे जा रही है फिर ऐसे जा रही है और फिर ऐसे जा रही है वहाँ पे मशीन लगे हुई है वे रोड चोड़ी कर रहे हैं खोद रहे हैं सडक को तो उपर गिर रहे हैं पत्थर और वह पत्थर जो ना किसी की गाड़ी गुड़ी नो फोड़ दे इसलिए सारी गाड़ियां ही प्रोवग रखी है चल पड़े जी चल पड़े 10-15 मिंट र होते हैं सबके और लदाग पुलिस चैक करती है परमिट वगर हमने पहले से ओनलाइन बनवा रखा था और यहां पर ना बरफ तो है यह बहुत सारी इसके अलाबाब वह एक चाय चुई की दुकान है वहाँ पर जाके आप चाय मैगी मुगी खा सकते हो और एका दुकान और खारदुंगला के 14-15 किलोमेटर साउथ में जो चैक पोस्ट है उसे बोलते हैं साउथ पुलू क्यों बोलते हैं मुझे नहीं पता पुलू का मतलब क्या होता है पुलू का मुला जगे के नाम है और बसनी है इसे आप साउथ पॉल भी बोल सकते हो साउथ पूल और कर्दुंगला के के नाम है कर दो कर दो आँ का दो इस खार दूग्ला पहाँचिक ची काद न ही तो आपड पहुआबगा गी सहवारी उतर जावज़ जहीं यह नहीं पर अगर चाय चुई मिल जाएगी फ्रेश फ्रेश हो लेना बस एक शर्त है यहां पर भागदोड मत करना उचल पूद मत करना नहीं तो समस्या हो जाएगी बस वहाँ पर बोड लगा हुआ है खारदूगला उसके सामने जागे मैं भी फोटो भीशता हूँ अब लोग खारदूगला इन्होंने लिखा हुआ है टॉप ओफ दा वर्ल्ड अब इन्होंने वर्ल्ड हाइस्ट रोड कतम कर दिया अब है जी टॉप अफ दा माइटी खारदूगला और एल्टिटूट भी इन्होंने कम कर दिया है 17,982 फिट नहीं तो पहले यह 18,000 से उपर था हाँ और अभी एक दो साल में 300 फिट और कम करेंगे इन्हें अभी 300 फिट और कम करनी पड़ेगी अभी 100 मिटर इन्होंने जाद है 300 फिट जाद है लिख रखा है योर एडवेंचर इस अबर डेली रूटीन पिछले साल मैंने बियारों से अपने ब्रो से रिक्वेस्ट करी थी कि भाई सही हाईट लिख दो खार्दूंग्ला वर्ड घएस्ट नहीं है यार हटा दो इन्होंने अब कहीं भी निख रखा इन्होंने तो और अब वी हाईट इन्होंने 300 फिट जाद है लिख रखी है 300 फिट अभी इन्हें कम करनी पड़ेगी अगले साल तक मैं ब्रो अगले की साइड करने जा रहा इधर है बरफ बहुत जब परतोस्त वाली बरफ है और आफ्टरनून में मौसम भी खराब हो जाता है अभी बज़ें साड़े ग्यारा देरे देर करके मौसम खराब ऐसे भी तीन चार दिन से लगादार मौसम खराब होई रहा यह जो रोड चली जाती ह तो सारे के सारे यहां पर लेहे से किराई की भाई के लेकर आ रहे हैं खरदूला के दर्सन कर लो भाई हमारे साथ ओक्सिजन लेविल यहां पर बहुत कम रहता है उसके बाद भी मैं विचारा बोल पा रहा हूँ तो मैं मेरी समझ जाओ कि मैं कितने हिम्मत का काम कर रहा हू एक बोर्ड ये है इसके सामने क्या लिख्वा है इसके सामने लिख्वा है विजियक खारदूला टॉप और नौर्थ पुल्लू 14 कилोमेटर तो यां नौर्थ पुल्लू जाके हम हमारे सर्जी भी बैठ गई। नोर्थ पुलू वो उदर सामने दिखाई देगा 14 किलोमेटर है, 46 किलोमेटर है और नुब्रा सेंडियून 60 किलोमेटर सियाचिन बेस कैम्प 184 किलोमेटर हाँ ये बात सर, how are you feeling? सांस ले लेके धीरे धीरे बोलो कोई दिक्कत नहीं कितना मज़ा आ रहा है, सर कितना मज़ा आ रहा है इसके लिए क्या कहें, आपको धन्यवाद मुझे? कैसे कहें अच्छा आप ज़्यादा बोलेंगे तो कहीं आपको घमंड न हो जाए नहीं, मुझे घमंड नहीं होगा आपको सांस चट जाएगी इसलिए अब इसलिए मैं बरफ में नहीं जाता क्योंकि बहुत मज़ेदार ठिकत बहुत सूख रहे हैं होट सूख रहे हैं होट सूख रहे हैं और सांस चले फिर चलो ज़र टेमपरेचर कितना है वो तो पता चलने रहा लेकिन माइनस पंदरा के आसपास तो है क्योंकि मेरी उंगलियों पर फैंसुफ सा हो रहा है और जब सांस ले रहा हो तो अंदर नाग जमसी भी रही है माइनस पंदरा के आसपास तो है और यहाँ पर जो है ना चाय चुई और महंगी वगरा मिल जाती है चाय है और मेंगी है कावा भी है चलिए ठीक है सब इसके लाबा एक दो दुकान ने और भी है और उधर चले जाओ तो उधर ना टोइलेट बगर भी है अनुट साथ चबता है और चाल 777 हमारी गाड़ी पहाँच गई है नॉर्ठ बूल्द्ध नॉर्थ पॉल्ध यहाँ पर चैक पोस्ट है सामने बैरियर परनिट की है जो परमिट के है न पर भी सारी चैक व्टिए है particularly अधिक ए प्रणाइब करेंगे ठीकाने बहुत सारे हैं चाय महिंगी और अलू के प्राठे वैज मोमो यह देख लो जी याक मिलक मसालाटी मिलक्टी जिंजर पढ़ लो भाई क्या क्या मिलता है यहां पर प्लेन आमलेट वैज चाओमीन एक चाओमीन प्लेन मैगी एग मैगी सम्मिलता बोड़तायि कि यहां पे यहां से कोई इनसान बुका नहीं जा सकता है फिलकुल भी और ऐसा है कि केवल लोड़ेस सम्हें का ऐहरी हैं रहा प्रवॉढन को से लेने से मना गिया है अभी मैं लेकर आउंगा तो दुनों मुझसे खोस लेंगे पारले जी है पारले जी देना एक देना फट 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 दो फट फट दो हाँ सर ये लो ये देखो मेरे लाए हुए पारले जी ये देखो मेरे पहले पहले इन लोगों ने मना किया और अब जो कुतों को खिला रहे हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा अब फाइनली हम पहुच गए है नुब्रा वैली अब नुब्रा वैली में क्या है वो जो खालसर से और हुंडर जाने वाली रोड है ना उस पो बंद कर रखी है मतलब उस पर कुछ काम चल रहा है पता नी क्या तो ये एक टेंपरेरी रोड बना रखे नदी के अंदर अंदर से तो अभी ये नुब्रा इस पे शोक नदी पे पूल बना हुआ है टेंपरेरी और ये बिल्कुल बहेंकर वाली और मेरा मुँ तो कती लाल हो गया नंगी आख्कों से कुछ ने दिखाए दे रहा चस्मा लगा गए इस क्रीन पर मुझे कुछ ने दिखरा कैसी कैसी ठीकी शकल आ रही होगी पर मुझे मेरा लाल बंदर बरका हो रहा होगा तो मैं बैठता कर रही है कि अलाव करते हैं क्योंकि गल्मान वगएरा भी उधर ही है और वहाँ पर चाइना के साथ पंगे चलते रहते हैं तो डीबी अगर अलाव करते हैं तो मज़ा आ जाएगा 225 किलमेटर का लद्दाग और खुल जाएगा सिबिलियन के लिए और इतनी चोड़ी इतन इदर ही हंडर है हंडर साओ चले जाओ तॉर्ठुक तॉर्ठुक भी इदर ही है उसके बाद पिर प्योगे लग जाता है और उसके बाद यह पाकिस्तान चली जाती है कितनी बढ़ हाकाम की जानकारी मनें बता दी यह देखो एग ही प्रेम में थोज़ए सा जूम आउट क अबी जी हम पहुंच गें दिस्कित और दिस्कित गाओं के पास है दिस्कित मोनेश्ट्री जहां पर बुद्ध भगवान की मूर्टी बड़ी फेमस है ये मूर्टी आप बहुत दूर-दूर से देख सकते हो तो दिस्कित मोनेश्ट्री में जहां इसी मूर्टी के लिए और अपनी मोनेश्ट्री के लिए मोनेश्ट्री किदर है मोनेश्ट्री उधर है वो ओल्ड मोनेश्ट्री है इन सब के लिए फेमस है हुंडर पमचिले जी हुंडर और यहां पिना एक QR साफ नुबरा एक्पल्ड को टेज या एप्ल्ड को टेज या एप्ल्ड को टेज नुबरा या ऐसी कुछ नाम है अप्ल्ड नुबरा सब आराइज में ठीक है तो यह दिखाऊंगा मैं आपको केंप बगाइर भी दिखाऊंगा आज कितनी तारीख होगी आज होगी मेरे खाल से 24 या 23 तारीख तो इन्होंने पिछले हपते ही स्टार्ट करी है अभी एक भाई पूछ रहते हैं यह स्टार्ट का क्या चक्कर है होता है कि सर्दियों बंद हो जाते हैं सितंबर तक खुलते हैं सारे कैम्प कुम सब अक्टुबर से बंद, टेंपरिचर माइनेस में पहुँ जाएता है, टूरिजम खथम सा हो जाता है, नॉमबर, दिसमबर, जनुवरी, फिर फिर मार्च, सब बंद, अपरेल में भी अद्धे, अपरेल तक मैक्सिमम बंदी रखत फिर अपरेल में खोलना शुरू करते हैं, तो इन्होंने अभी अपने कुछ कैम्प ओपन किये हैं, सारे के सारे ओपन नहीं किये, और अभी ऐसा ही है, ऐसा ही उई सा, धिरे धिरे करके यहां पर रोनक आने लगेगी, अभी कामधाम चल रहा है यहां पर, सहीजी, तो मैं अभी जाद बगवासना करते हुए, आपको कैम्प के अंदर का व्यू दिखा देता हूँ, उसके बाद पर इस वीडियो को करेंगे, खतम, शाम के बजगे पांच, सेंड्यून, यह अपना नुबरा वेली किसले फिमस है, सेंड्यून, सेंड्यून के लिए फिमस है, दो बड़ोते हैं, वो हम कल जाएंगे, वो हम दिखाएंगे अगली किसी वीडियो में, अगली वीडियो में, या फिर उस सी अगली में, जिसमें भी, आज नहीं दिखाऊंगा मैं, आज बहुत लंबी वीडियो होगी, मैं बहुत थग्या हूँ, और दूप में चले न, प्रवाइब ने इनोंने बेंट की कुरशियां दे रखें, बैठ जाओ, जाली दे रखें, कोई किडे में कोडे भी ने आने के, सर जी, और ये होगए अपना पूरा डबल बैड, ठीक है जी, ये होगए अपना डबल बैड, यहाँ पर दे दिनोंने, चार्जिंग, चार्जि पहले मैं खुद देख लूँ उसके बाद दिखा सकता हूं क्या भार ना बेजती हो जाती है मेरी तो क्या बेजती होएगी इनकी विचारों की हो जावेगी यह जी इन्होंने टॉयलेट टॉयलेट से दे रखे ठीक है जी और पानी-पूरी आ रहा है गरम पानी आ रहा होगा पानी-गरम करने का मास से पानी-गरम 24 गंटे चलता है यहाँ पे नुब्रा वैली में मैक्सिमम्म कैम्प ही है और हर बजट के यहां पे हैं, मैं जो हूँ, कोशिश करूँगा कि कल को दिन में जाके एक आत कैम साइट लगजरी, एक आत कैम साइट आपको और विजिट करा दूँ. यहाँ पर home stay भी है यहाँ पर कुछ hotel भी है जिनको अगर camp कुम मेरा मेर नहीं रूखना है तो वो hotel मेरा रूख सकते लेकिन maximum लोग यहाँ पर यहाँ पर आते हैं camp मेरा के लिए सेम ऐसा ही है पेंगोंग तो पेंगोंग पर भी हम पेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे हैं लेकिन होगा जीरो डिग्री से उपर यह थोड़ा था चार-पांस डिग्री होगा ठीक है चलो खेर इस वाली वीडियो को करते हैं खतम कैसी लगी कमेंट करका जरूर बताना गुड़नाइट बाई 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 राम राम